राधे राधे। भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र में भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था और इसी दिन हम जन्माष्टमी भी मनाते हैं। अगर आप कृष्ण की व्रत रखना चाहते हैं, जो सभी व्रतों में जिस व्रत को राजा कहा जाता है, तो कुछ नियमों का पालन करना भी आवश्यक है। अगर आप फास्ट रखेंगे 24 अगस्त को, तो 23 अगस्त को यानी एक दिन पहले भूल कर भी कुछ चीज़ों का सेवन ना करें। जैसे कि फास्ट रखने के पहले आप नॉनवेज, अल्कोहल तो बिल्कुल भी नहीं लेंगे, साथ ही इस दिन लहसुन प्याज का सेवन मत कीजिएगा। ब्रह्मचर्य का पूरी तरह पालन कीजिएगा। और भगवान श्री कृष्ण को साग बहुत पसंद है, इसलिए उनके भोग में संभव हो तो साग के दो पत्ते ही सही जरूर लगाइएगा और आप आज के दिन साग मत खाइएगा, ये अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि माखन चोर भगवान श्री कृष्ण को आप जो भी चीज़ उन्हें पसंद है आज के दिन ना खाएं, उन्हें भोग लगाएं और फिर खाएं। जैसे कि हमने पहले भी बताया है, बिल्कुल सात्विक भोजन करना चाहिए। मांस, मछली, मदिरा का सेवन तो करना ही नहीं है, लहसुन प्याज भी नहीं खाना है और संभव हो तो सत्तू का सेवन ना करें। संभव हो तो इस दिन मक्खन भी मत खाइए आप, बटर। देखिए दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री कृष्ण की पत्नी रुक्मिणी माँ लक्ष्मी का अवतार थी। अतः अगर इस दिन भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करना है तो आप विशेष उपाय कर माँ लक्ष्मी को जरूर प्रसन्न करें, ताकि भगवान श्री कृष्ण की आप पर कृपा आसानी से हो जाए। तो कुछ चीज़ों का सेवन नहीं करना है। जैसे कि हमने कहा, भगवान श्री कृष्ण को पीताम्बर धारी कहा जाता है। पीताम्बर धारी का अर्थ होता है पीले रंग के वस्त्रों को पहनने वाले। तो श्री कृष्ण के जन्म के दिन किसी भी मंदिर में भगवान को पीले रंग के कपड़े अर्पित कीजिएगा, साथ में पीला फल, अनाज, मिठाई का दान करना चाहिए। माँ लक्ष्मी और भगवान श्री कृष्ण दोनों ही प्रसन्न होते हैं। इस दिन आप केला मत खाइएगा, बल्कि केले का पौधा लगाइएगा। तुलसी के पत्ते मत तोड़िएगा, बल्कि आप जहाँ तक संभव हो तुलसी के पौधे अपने घर में लगाएं। इस दिन दूध का सेवन मत कीजिएगा, दही का सेवन मत कीजिएगा, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण को दूध अर्पित किया जाएगा। खीरा तो भूल कर भी मत खाइएगा, क्योंकि खीरे में ही भगवान श्री कृष्ण का जन्म होता है। तो इतनी सारी चीज़ें हमने आपको बताई, इन चीज़ों का पालन कर आप भगवान श्री कृष्ण को मना सकते हैं। दूध में केसर डाल के उनका अभिषेक होता है, पंचामृत बनता है दूध दही से। तो बाल गोपाल स्वरूप की हम पूजा कर रहे हैं, तो छोटे बच्चे को प्रसन्नता के लिए जितनी चीज़ें उन्हें पसंद है वो चीज़ें हमें नहीं खानी है, बल्कि उन्हें अर्पित करनी है और फिर बाद में प्रसाद के रूप में खाना है। फिर से रिपीट कर दें, नॉनवेज जैसे मांस, अंडा, खट्टी चीज़ें, तली हुई चीज़ें, मसालेदार चीज़ें, बासी चीज़ें, ठंडे पदार्थ और ये सभी चीज़ें जो खाने से तामसिक प्रवृत्तियों को बढ़ावा मिलता है। नमक तो बिल्कुल भी नहीं खाना है। तो शरीर में जो उत्तेजना पैदा करता है उन चीज़ों को उपवास के दौरान नहीं खाना चाहिए।
फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद है पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर महादेव। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ।